बहुत काम आने वाले Kitchen tips. एक, कुछ लोग रायता बनाते समय सभी सामग्रियों के साथ ही नमक भी मिला देते हैं। ऐसा करने से रायता खट्टा हो जाता है, इसलिए रायते में पहले से नमक मिलाने से बचें और सर्व करते समय ही इसमें नमक डालें। दो, पूरी या पकौड़े तलते समय करें यह काम, तेल में चुटकी भर नमक डालें, जिससे पकौड़े और पूरी में तेल कम लगेगा। तीन, यदि घर में टमाटर ना हो तो सब्जी में टमाटो केचप या टमाटो सॉस भी डाल सकते हैं। चार, कोई भी ग्रेवी बनाते वक्त ग्रेवी को ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए तेल के बजाय घी का इस्तेमाल करें। पाँच, घी में थोड़ा सा अजवाइन डालकर गर्म करने से घी में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो जाती है। छः, यदि आप पराठे को क्रिस्पी और कुरकुरा बनाना चाहते हैं तो पराठे को मक्खन से सेकें। सात, सब्जी की ग्रेवी गाढ़ी बनाने के लिए प्याज भूनते वक्त इसमें एक चम्मच बेसन डालकर भूनें, इससे सब्जी की ग्रेवी गाढ़ी होगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। आठ, नूडल्स को उबालते समय पानी में थोड़ा सा नमक और तेल मिलाएं और उबालने के बाद छलनी से छानकर ठंडे पानी से धोने से नूडल्स आपस में चिपकेंगे नहीं और बहुत ही ज़्यादा खिले-खिले दिखाई भी देंगे और खिले-खिले बनेंगे भी। नौ, दिन में एक बार दालचीनी और अदरक की चाय पीने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है, कफ को ख़त्म करता है और वायरल इन्फेक्शन से बचाता है। दस, तेज़पत्ता और थोड़ा सा नमक पानी में डालकर उबाल लें। अब इसे उन जगहों पर स्प्रे कर दें जहां पर चींटियां नज़र आ रही हैं, चींटियां गायब हो जाएंगी। ग्यारह, रोज़ मौसमी का जूस पीने से रक्त संचार सही ढंग से होता है। मौसमी का जूस इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, जिससे शरीर को बीमारियों से लड़ने की ताकत मिलती है। बारह, यदि आप थोड़े कम पके अमरूद को बीच में से काटकर उस पर नमक लगाकर आग में पकाकर खाते हैं तो इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। तेरह, बार बार उल्टी होने पर बर्फ़ चूसने से उल्टी होना बंद हो जाती है। हैजा की उल्टियों में भी यह प्रयोग लाभदायक है। चौदह, पनीर को अगर फ्रिज से निकाला है तो उसे थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पर रहने दें या जल्दी है तो उसे हाथों की मदद से रोल करें, जिससे वह थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, वरना उसकी क्रस्ट हार्ड रहेगी। पंद्रह, भिंडी की सब्जी बनाते समय उसे काटने के बाद थोड़ा नींबू निचोड़ दें तो उसके चिकनापन दूर होगा और सब्जी कुरकुरी बनेगी। सोलह, एक गिलास अंगूर के जूस में दो चम्मच शहद मिलाकर पीने से खून की कमी दूर होती है। आपको आज के ये टिप्स कैसे लगे आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। Thank you.